A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education पे। सुबह के 10 बज चुके हैं और ये वीडियो का सिनारियो जो कि आपके Bihar Daroga Mains और BPSC prelims को लेकर है। क्योंकि देखिए, पहले आपको बता देना चाहते हैं कि जो छात्र Bihar Daroga Mains की तैयारी कर रहे हैं वो ऐसा नहीं है कि आज ही शुरुआत हुई है उनकी, नहीं, ये शुरुआत बहुत पहले कर दी जा चुकी है और इसके रिगार्डिंग हमने 150 वीडियो दिए हैं आपको, लगभग 150 वीडियो, जहां पे आपको Bihar Daroga Mains के क्वेश्चन सिनेरियो पैटर्न भी बताए गए हैं। और लगातार आप वो हमारा वीडियो का जो प्लेलिस्ट है जाके देख सकते हैं, चैनल पे अभी भी है वहाँ पे, तो वो वीडियो देखें। और साथ में अब ये जो टॉपिक दे रहा हूँ ये बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का प्रीलिम्स के पैटर्न पे आधारित जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको भी बता रहा हूँ, ताकि दोनों चीज़ें अगर आप लोग पढ़ लेते हैं तो कोई क्वेश्चन छोड़ने का चांस नहीं है। क्योंकि देखिए ईजी टू मॉडरेट लेवल वहाँ कराया है, अब थोड़ा सा मॉडरेट टू हाई लेवल भी क्वेश्चन देखना जरूरी है आपके लिए। हो सकता है कि यहाँ पे क्वेश्चन का पैटर्न थोड़ा सा अच्छा कर दे, तो इसलिए तो यहाँ से ये क्यूज सिनारियो जो सुबह का 10 बजे दे रहा हूँ ये पढ़ना आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है, जो कि टॉपिक वाइज और चैप्टर वाइज आ रहा है, ठीक है। हर चैप्टर से पहले दो क्वेश्चन, हर दो चैप्टर से पहले दो क्वेश्चन, हर एक टॉपिक से, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, हर एक सेक्शन से उठा के ला रहा हूँ, चाहे साइंस का क्वेश्चन हो, तो इसलिए ये क्यूज सिनारियो आपके लिए सुबह का जरूरी है। तो चलिए लगाते हैं, आज सेट नंबर 12 है, यहाँ पे देखते हैं कितने छात्र हमारे साथ जुड़ रहे हैं। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि आप सभी मित्रों तक हम पहुँच सकें इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से पहुंच सके। इन सब के pdf के लिए आप लोग YT Education का टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए। देखिए सारा अगर चीज़ें पढ़ना है तो डेटा भी आपके पास होना चाहिए, तो टेलीग्राम का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, या फिर चैनल के अबाउट में जाएंगे तो वहाँ पर लिंक मिल जाएगा, अन्यथा आप चैनल को सब्सक्राइब सर्च भी कर सकते हैं, वो आपको यही लोगो दिख जाएगा। चलिए दोस्तों, आपको बता देना चाहते हैं यहाँ पे कि बिहार से जुड़े सभी एग्जाम के लिए करंट अफेयर का पढ़ना भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए सुबह 6 बजे आपको ये 10 क्वेश्चन के एमसीक्यूज दिया जा रहा है। लेकिन 30 तारीख को यहाँ पे आप लोग, जी हाँ 30 तारीख को यहाँ पे आप लोग जरूर एक वीडियो अटेंड करेंगे जिसमें कि पूरे महीने का सार संग्रह होगा और वो वीडियो आपके लिए होगा, आपके परीक्षाओं के लिए होगा, बिहार के सभी परीक्षाओं के लिए होगा। और शाम को 8 बजे तो ज़रूर जुड़ें। जी हाँ, बिहार दरोगा का जो नया परीक्षा आया हुआ है उसके पीटी एग्जाम को लेकर तैयारी हो रही है, शुरू हो चुकी है और यहाँ भी 11 सेट हो चुके हैं। दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ज़रूर देखें। और दोपहर 2 बजे कांस्टेबल की तैयारी हो रही है तो वो वीडियो आप लोगों के लिए भी अवश्य है। चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के पहले प्रश्न से। और यहाँ पे आज का जो पहला प्रश्न है वो है गांधी जी से। जी हाँ, भारत छोड़ो का जो प्रस्ताव था वो पारित होने के बाद गांधी जी को कैद किया गया था। कहाँ कैद किया गया था?
बिल्कुल उनको कैद किया गया था दोस्तों आगा खान पैलेस। याद रखिएगा, आंसर यहाँ पे डी कर लीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहते हैं कि ये जो आंदोलन था, प्रस्ताव था ये जो, ठीक है, ये 9 अगस्त 9 अगस्त 1942 को पारित किया गया था, ये भी याद रखेंगे। और ये जो आगा खान पैलेस है दोस्तों, ये महाराष्ट्र का पुणे में एक जेल है दोस्तों, ठीक है, याद रखेंगे, आगा खान पैलेस में इसको रखा गया था। और दोस्तों एक चीज़ और बता देना चाहते हैं आपको कि महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई होती है और मुंबई यानी कि एक इकोनॉमिक सिटी ऑफ इंडिया, और महाराष्ट्र के सीएम अभी उद्धव ठाकरे हैं, ये भी आप नोट कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दो पे। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन किस प्रश्न पर असफल रहा था? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन दोस्तों डोमिनियन स्टेट प्रदान करने के प्रश्न पर पूरी तरह से असफल रहा था। जी हाँ, आंसर क्या कर लेंगे यहाँ पे, तो डोमिनियन स्टेट प्रदान करने के लिए ये पूरी तरह से क्या रहा था दोस्तों, तो असफल रहा था। और आपको बता दें कि यह वर्ष कब हुआ था, तो 1931 में। ये भी आप लिख लीजिएगा अगर लिखना चाहते हैं। कहाँ हुआ था, तो ये भी आप लिख लीजिए, लंदन में हुआ था, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं दोस्तों थर्ड पे। चलिए सूची एक जो है वर्ष दिया गया है और सूची दो में घटनाएं दी गई हैं, आपको क्या करना है, सुमेलन करना है। तो अगर हम बात करें 1775 की, 1775 में क्या हुआ था, तो ये हुआ था प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, जो कि ब्रिटिश और, और महाराष्ट्र सॉरी मराठा महासंघ के साथ हुआ था, ठीक है, प्रथम आंग्ल जी हाँ मराठा युद्ध। तो यहाँ से इसको मैच कर लेंगे हम थर्ड के साथ। और 1780 में क्या हुआ था, तो द्वितीय आंग्ल हुआ था युद्ध, ये मैसूर युद्ध था, ठीक है, आंग्ल जो था मैसूर युद्ध था, जो कि हैदर अली और ब्रिटिश सैनिकों के बीच हुआ था, ठीक है, तो याद रखेंगे ये हुआ था दोस्तों चार के साथ। और जो तीसरा 1824, तो ये बहुत ही ज़्यादा हम लोग यहाँ पे आधुनिक इतिहास में आ चुके हैं। 1824 में हुआ था दोस्तों कि प्रथम आंग्ला आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था, ब्रिटिश सैनिक और बर्मा साम्राज्य के साथ, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे 1800 का ये पहला हुआ था। और अठारह सौ उनचालीस में प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था, तो ये इसके साथ। तो कुछ सुमेलन आपका इस तरह से है। जी हाँ दोस्तों, तीन चार एक दो, तो यहाँ पे तीन चार एक दो जो है आपका आंसर है, C is the right answer, ठीक है, नोट कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे फिर से एक सूची और सूची दो को मिलान करना है, तो मिलान कीजिए यहाँ पे। चलिए, जलियांवाला बाग हत्याकांड, ये सबसे ज़्यादा देखिए फेमस भी था, रहा भी था, ठीक है, तो इसका आंसर आप लोग कीजिए यहाँ पे पहले तो। तो जलियांवाला बाग यहाँ पे अगर बात करें तो वो तो तेरह अप्रैल 1919 की बात है, लेकिन यहाँ पे ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया कि इसको सुमेलित करना है, ठीक है, यहाँ पे सुमेलित करते हैं। चलिए जो आंसर कीजिएगा, हिस्ट्री ऑफ फ्रीडम मूवमेंट जो है ये इसका सुमेलन बिल्कुल ताराचंद के साथ है, ये कनेक्ट कर लीजिएगा, तो यहाँ पे एक हो जाएगा। Okay, history of freedom movement जो है ये मैच कर सकते हैं दोस्तों के के दत्ता के साथ आप, तो फिर उसके बाद नंबर पाँच हो जाएगा।
फिर आनंद मठ जो है वो बंकिम चंद्र चटर्जी के साथ मैच कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो मैच है दोस्तों आपका, ठीक है, ये है छठा, ठीक है। और द इंडियन मुसलमान्स ये जो है, ये सुमेलन जो है दोस्तों आपका किसके साथ मैच करेगा, sorry the preceptors of Jesus, तो ये मैच करेगा दोस्तों आपका थर्ड राजा राम मोहन राय के साथ, तो यहाँ पे तीन लिख देंगे। और द इंडियन मुसलमान्स जो है ये डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर के साथ, तो ये इस तरह का यहाँ पे मैच होगा, एक पाँच छः तीन दो, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। आंसर क्या हो जाएगा, तो हमारा C is the correct answer. आइए क्वेश्चन नंबर चलते हैं दोस्तों फाइव पे। दोस्तों नोआखली घटना के समय महात्मा गांधी के सचिव कौन थे? आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे Nirmal Kumar Bose is the right answer, A is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे सिक्स पे। जलियांवाला बाग, देखिए अभी मैंने आपको बताया इसके बारे में। जलियांवाला बाग हत्याकांड के खिलाफ किस भारतीय ने वायसराय की कार्यकारिणी से इस्तीफा दे दिया था? तो देखिए ये हुआ था दोस्तों सन 1919 में, मैंने जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले आपको एक डेट बताया। और एक बर्बर और हृदय वादक जो है कह सकते हैं विदारक एक घटना थी जिसमें अंधाधुंध गोलियां चलाकर यह बहुत सारे लोगों को मार दिया गया। और ये हुआ सिर्फ एक वायसराय के चलते, जिसके अनुसार यहाँ पे बताया जा रहा है। इस घटना के बाद यहाँ पे रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी जो नाइटहुड की उपाधि दी गई थी अंग्रेजों के द्वारा उनको, वो भी वापस कर दिया उनको। तो एक बहुत बड़ी चर्चा हुई यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे जो आंसर करना है आपको कि भारत ने किस वायसराय के कार्यकारिणी में इस्तीफा दिया था? जी हाँ, सर शंकरन नायर, नोट कर सकते हैं, आंसर ए कर लेंगे यहाँ पे, ठीक है। चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सेवन पे। गांधी इरविन पैक्ट पर हस्ताक्षर करने कराने में निम्नलिखित में से किसने मुख्य भूमिका अदा की? गांधी इरविन पैक्ट पर हस्ताक्षर करने में कराने में निम्न में से किसने मुख्य भूमिका अदा की थी? यहाँ पे आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल तेज बहादुर संप्रभु, और यहाँ पे दोस्तों आंसर करेंगे जयकार। तो ये दो लोग थे जिनको गांधी इरविन पैक्ट पर हस्ताक्षर करने पर इन्होंने क्या किया था दोस्तों, तो मुख्य भूमिका अदा की थी। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है एग्जाम में। आंसर क्या करेंगे, दो और चार, क्वेश्चन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए सूची एक और सूची दो को फिर से सुमिलित करना है। इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पैटर्न में पूछे जाते हैं, इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। देखिए, और इससे क्या होता है कि तीन चार क्वेश्चन एक साथ कवर हो जाते हैं आपके।
चलिए मिलाते हैं यहाँ पे, झांसी को मिलाएंगे हम लोग दोस्तों अठारह सौ तिरपन, ठीक है, ये हड़पे जाने का वर्ष है झांसी को। संबलपुर की बात कर ले दोस्तों यहाँ पे, तो ये हुआ था अठारह सौ उनचास में। उसके बाद अवध की बात कर ले दोस्तों तो ये हुआ था अठारह सौ छप्पन में हड़पा गया था। और नागपुर की बात करें तो अठारह सौ चौवन में। तो ये कुछ तरह से दो, जी हाँ, दो एक दो एक चार तीन, ये कुछ इस तरह का सुमेलन होगा आपका। ओके, तो दो एक चार तीन, ये यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं, आंसर करेंगे आप लोग भी। निम्न में से कौन सा युग में सुमेलित नहीं है, नहीं बोला गया है इसलिए आंसर सोच समझ के देना आपको। और देखिए ये बीपीएससी और Bihar Daroga Mains के पैटर्न का एग्जाम है, तो थोड़ा सा सीरियस होकर इसको पढ़ना पड़ेगा, अन्यथा एग्जाम छूटेगा तो छूट जाएगा। फिर अगर एक क्वेश्चन भी छूटा तो समझिए कि आप डाउन में जा रहे हैं यहाँ पे। बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे, जो यहाँ पे प्रश्न सी है, ऑप्शन सी है, ये पाबना आंदोलन कर्नाटक, ये सुमिलित नहीं है यहाँ पे, क्योंकि सभी युगों में सही सुमिलित यही है। इस प्रकार से देखिए दक्कन के दंगे हुए थे अठारह सौ चौहत्तर से पचहत्तर के बीच में, और ये महाराष्ट्र में हुआ था, ये बिल्कुल सही बात है। और बारदोली सत्याग्रह हुआ था दोस्तों गुजरात में, ये भी सत्य बात है। यहाँ पे ये कब हुआ था तो ये लिख लीजिएगा उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ था, ठीक है। और नेता सरदार भाई पटेल थे यहाँ पे। और जो तीसरा था दोस्तों पावना आंदोलन, ये बंगाल में हुआ था, याद रखिएगा। कर्नाटक यहाँ पे गलत लिख दिया गया है तो यही सुमेलन यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका कि गलत है, लेकिन ये हुआ था अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर के बीच में। इसके जो मुख्य नेता थे वो ईशान चंद्र थे और राय एवं शंभुपाल थे, लिख लीजिएगा आप लोग। नेता कौन थे? ईशान चंद्र और, और शंभुपाल थे, ठीक है ना। और ये बंगाल में हुआ था। और खेड़ा का सत्याग्रह ये बिल्कुल सही है, उन्नीस सौ अठारह में हुआ था, महात्मा गांधी इसके जी हाँ गुजरात में नेतृत्व कर रहे थे। सवाल नंबर दस पे चलते हैं। निम्न में से कौन पूंजीपति कई वर्षों तक कांग्रेस का कोषाध्यक्ष यानी कि जो वित्तीय अध्यक्ष कह सकते हैं इस तरह से, ठीक है, रहा और उन्नीस सौ तीस में भी जेल चला गया। उनका नाम बताइए जल्दी से आप लोग। जी हाँ, जमनलाल बजाज। बजाज जो था ये क्या था, कोषाध्यक्ष था और वो उन्नीस सौ तीस में जेल भी इनको जाना पड़ा था। आंसर बी कर लेंगे। सवाल नंबर ग्यारह दोस्तों, सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने महत्व दिया, किसको महत्व दिया था? ये क्वेश्चन देखिए पूछ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट, और क्वेश्चन कितना स्टैंडर्ड लेवल में पूछा जा रहा है समझिएगा चीज़ों को। ये अगर सवाल, अगर आपके सेम सवाल बिहार कांस्टेबल या बिहार दरोगा के पीटी में पूछ लिया जाए तो ये पूछने का तरीका ही अलग होगा कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ, ये ऐसे क्वेश्चन सिर्फ रहेगा। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे समझिएगा कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी का महत्व किस, गांधी जी ने महत्व किसको दिया। आप समझिए कितना घुमाकर क्वेश्चन पूछा गया है। बिल्कुल, जबकि इसका आंसर सबको पता है, ये रचनात्मक कार्यक्रमों को ये सबसे ज़्यादा महत्व दिए थे गांधी जी। आंसर ए कर लेंगे। सवाल नंबर बारह पे चलते हैं।
अठारह का ईस्वी का जो विद्रोह था वो मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? देखिए क्वेश्चन का पैटर्न थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए आप लोग, क्योंकि क्वेश्चन सारे वही हैं, लगभग सारे पढ़े हुए आपके क्वेश्चन हैं, लेकिन घुमा के अगर पूछ दिया तो फिर फंस जाएंगे आप लोग, और वो यही हो रहा है यहाँ पे। अठारह का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? तो याद रखेंगे दोस्तों यहाँ पे, यह किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी से, बी आंसर कर लेंगे। और अठारह के विद्रोह में असफलता का यही कारण था दोस्तों। जी हाँ, कोई भी वहाँ पे योजना नहीं था पहले से और ना ही कोई कोई संगठन था, इसलिए ये जो अठारह का विद्रोह था वो असफल रहा था। और उसके बाद जब संगठन बनने लगे, उसके लिए कुछ रणनीतियाँ बनने लगी, तो फिर हमारा देश आज़ाद हुआ। ठीक है, और जो अठारह का विद्रोह की शुरुआत कब हुई थी? तो 10 मई अठारह को हुई थी। और ये कहाँ से हुई थी दोस्तों? तो याद रखिएगा, जो कि अभी तत्कालिक सैनिकों द्वारा चर्बी लगी गाय सुअरों का कारतूस बनाता था लोग अंग्रेज, उसकी विद्रोह पर हुआ था ये। ठीक है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह, होम रूल आंदोलन भारत के स्वतंत्रता संग्राम के एक नए चरण के प्रारंभ का घोटक था, क्योंकि? आंसर करेंगे तेरह का। देखिए ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है एग्जाम में। होम रूल आंदोलन भारत के स्वतंत्रता संग्राम के एक नए चरण का प्रारंभ घोटक था, क्योंकि इसने देश के, जी हाँ दोस्तों ए आंसर कर लीजिएगा, देश के सामने स्वशासन की एक ठोस योजना रखी थी। आंसर ए हो जाएगा दोस्तों। चलिए सवाल नंबर फोर्टीन पे चलते हैं। आज़ाद हिंद सरकार का गठन कब हुआ था? आज़ाद हिंद सरकार का गठन 21 अक्टूबर 1943 को हुआ था। कहाँ हुआ था? तो सिंगापुर हुआ था। आंसर ए कर लेंगे। सवाल नंबर पंद्रह पे चलते हैं दोस्तों। वर्ष 1921 का मोपला आंदोलन किस आंदोलन की शाखा थी? ये देखिए क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन आप लोग पढ़े हुए हैं और मैं आपको बताया हुआ है, प्रीलिम्स में ही ये क्वेश्चन आया हुआ है। देखिए देखिए बताता हूँ कैसे पूछा गया था। ठीक है, वर्ष 1921 का मोपला आंदोलन, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि मोपला आंदोलन जो था ये कब हुआ था। ये सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया गया था, लेकिन आपको यहाँ पे आंसर क्या करना है, तो सिंपली ही आंसर करना है यहाँ पे दोस्तों। जी हाँ, 1921 में हुआ था और ये असहयोग आंदोलन, ठीक है, असहयोग आंदोलन की शाखा थी। ठीक है, आंसर सी कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सोलह पे। बंकिम चंद्र चटर्जी का रचना कौन सी नहीं है? अब देखिए नहीं बोल दिया गया है तो आप लोग बोल पढ़ने में लगेगा कि कौन किया है, तो यहाँ पे बहुत सारा आंसर आपको दिखेगा कि ये रचना किए हैं, तो ई आंसर मार के चलाइएगा। ऑप्शन ई इसीलिए देता है कि ताकि नहीं वाले क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज किया जा सके। मैं आपको सारी चीज़ें बारीकी से बता रहा हूँ ताकि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आती रहे। ठीक है, आंसर कीजिएगा दोस्तों पोस्ट मास्टर। ठीक है, क्योंकि बेसिक से ही तैयारी करनी है अपने को बिहार बीपीएससी की अगर करनी है तो, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी होगी। सत्रह नंबर पे आते हैं दोस्तों। इंडियन मुस्लिम लीग द्वारा प्रकाशित एक समाचार पत्र का नाम क्या था?
जल्दी से आंसर करेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। जी हाँ, स्टार ऑफ इंडिया नोट कर सकते हैं, C is the right answer. जिनका उत्तर सी आ रहा है करेक्ट करेंगे। इसके अतिरिक्त यहाँ पे एक दोस्तों Dawn, D A W N, D O N Dawn नहीं, डी ए डब्ल्यू एन, ये डॉन नामक समाचार पत्र मुस्लिम लीग द्वारा प्रकाशित भी किया जाता था और ये साप्ताहिक होता था, ठीक है, याद रखिएगा। जिसके बाद दैनिक स्तर पर भी इसको प्रकाशित बाद में किया जाने लगा था, ठीक है। लेकिन जो सबसे फेमस था वो स्टार ऑफ इंडिया, याद रखेंगे, C is the right answer. Question number 18 पे चलते हैं दोस्तों। सन 1923 से 28 के मध्यकाल में जो भारतीय राजनीति के क्रांतिकारी कार्यविधियों को पुनर्निर्मित या सॉरी पुनर्वित का कारण क्या था? 1823 से 28 का जो काल था उसमें उसका कारण एक बताइए, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया, गया है एग्जाम में पहले भी। 1923 से 28 के काल को हम लोग क्या कहते हैं? तो ये भी देखिए, वो गांधी जी का असहयोग आंदोलन का स्थापना हुआ था, स्थगन था उस समय, इसलिए वो ज़्यादा फेमस हुआ। B is the right answer. सवाल नंबर 19 पे चलते हैं। मुगल काल में बिहार आने वाला प्रथम विदेशी यात्री। मुगल काल का देखिए क्वेश्चन पूछा गया है कि किसके शासनकाल में चीनी यात्री आए, किसके काल में अंग्रेज आए, किसके काल में, ये सारी चीज़ डिटेल में बताया गया है। मतलब पुरानी जो हमारे एंशिएंट हिस्ट्री में भी है और कुछ हमारे जो न्यू हिस्ट्री जो है हमारा आधुनिक इतिहास उसमें भी है। तो यहाँ पे मुगल से पूछा गया है, तो ये दोस्तों आपको बताना है, यहाँ पे आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर करेंगे। मुल्ला तकिया, नोट कर सकते हैं दोस्तों, आंसर ए कर लेंगे। मुगल के, मुगल में बिहार आने वाले जो प्रथम विदेशी यात्री थे वो उनका नाम था मुल्ला तकिया। चलिए सवाल नंबर चलते हैं 20 पे। दोस्तों बिहार सहित पूर्वी भारत में आर्यों का आगमन हुआ था, जैसा कि आपको पता है, वो अनुमानतः किस काल में हुआ था? 20 देखिए वैदिक काल का क्वेश्चन है और वैदिक काल से मैंने एक आपको पूरा चैप्टर दो टॉपिक दिए हैं, दो वीडियो दिए हैं। चलिए आंसर करेंगे। उत्तर वैदिक काल जो है दोस्तों आपको बता दें कि 1000 ईस्वी से लेकर 600 ईस्वी पूर्व तक चला था और पूर्वी भारत में आरंभ भी हुआ था, जिसमें कि लौह प्रौद्योगिकी का प्रमुख योगदान था। भारत में करीब 1000 ईस्वी से लेकर 800 ईस्वी के मध्य में और बिहार में इसी समय बिहार सहित पूर्वी भारत में भी आर्यों का आगमन हो चला था। और ये समय काल था दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा यहाँ पे आप लोग अगर आंसर कर रहे हैं उत्तर वैदिक काल, ठीक है, क्या था? C is the right answer. याद रखिएगा भारत में करीब 1000 ईस्वी पूर्व से 800 ईस्वी पूर्व के मध्य में लोहे का भी उपयोग किया गया। ये लिख लीजिएगा अगर साइड में लिखना है तो, जहाँ पे ये क्वेश्चन लिख रहे हैं आप लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 पे चलते हैं। दिल्ली के किस सुल्तान ने बिहार में सैनिक अभियान का मुंगेर तक अपना राज्य विस्तृत किया था?
तो आंसर करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आ सकता है एग्जाम में। बिल्कुल, जिनका उत्तर आ रहा है Sikandar Lodi, C is the right answer. देखिए बिहार भी एक ऐतिहासिक स्थल रहा है और लोदी वंश की अगर हम बात कर ले तो शासक सिकंदर लोदी ने बिहार में सैनिक अभियान करके मुंगेर एक जिला है हम लोग के क्षेत्र में, ठीक है, तो वहां पे अपना राज्य विस्तृत किया। सिकंदर लोदी ने लगभग 1504 में, ठीक है, लिख लीजिएगा, 1504 में बंगाल के शासकों के साथ एक संधि भी किया, जिसमें कि मुंगेर के क्षेत्र पड़े, बिहार और बंगाल के बीच सीमा रेखा पड़ी, निर्धारित कर दिया गया वहां पे। और बिहार शरीफ जो है क्षेत्र हमारा, वो अभिलेख के अनुसार वहाँ पे सिकंदर लोदी ने चौदह सौ पंचानवे से छियानवे के बीच में हुसैन शाह सरकी को पराजित करके वहाँ पे दरिया खान नुहानी को बिहार में शासक बनाया था। दरिया खान नुहानी, देखिए ये नाम याद रखिएगा, दरिया खान नुहानी को किसने शासक बनाया था? हुसैना, हुसैना शाह, ठीक है, तो याद रखेंगे हुसैना शाह को हराकर सिकंदर लोदी ने चौदह सौ पंचानवे छियानवे में उसको वहाँ का शासक बनाया, दरिया खान नुहानी को, ठीक है, बिहार शरीफ का। चलिए क्वेश्चन नंबर दोस्तों 22 पे चलते हैं। मीर कासिम ने कहा बंदूकों एवं तोपों के कारखानों की स्थापना की थी? आंसर करेंगे दोस्तों ये सब मुंगेर। जी हाँ, अभी मैंने आपको बताया कि ये क्षेत्र थोड़ा सा मुगलों से जुड़ा हुआ था। चलिए सवाल नंबर चलते हैं 23 पे। अवध के शाह ने कुंवर सिंह को, यानी कि वीर कुंवर सिंह को फरमान दिया था, जिसका संबंध किससे था? फटाफट आंसर करेंगे दोस्तों, आजमगढ़ से था इनका संबंध। C is the correct answer, note कर लीजिएगा, और ये आ सकता है एग्जाम में, ये भी क्वेश्चन आपको आ चुका, बता चुका हूं मैं। चलिए सवाल नंबर है 24, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव की मृत्यु झंडा फहराने के क्रम में पुलिस ने गोली से कहाँ की थी? आंसर करेंगे, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव की मृत्यु झंडा फहराने के क्रम में पुलिस की गोलियों से कहाँ हुई थी? बिल्कुल, ये है बिहार का क्षेत्र सिवान। आंसर कर लीजिएगा, C is the right answer. सवाल नंबर 25 दोस्तों, बिहार हेराल्ड जी हाँ के संपादक कौन थे? ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और शायद पूछा गया है बीपीएससी में यहाँ पे। जी हाँ, गुरु प्रसाद सेन का नाम बहुत ज़्यादा फेमस था, बी आंसर कर लेंगे यहाँ पे, जिन्होंने बिहार हेराल्ड के संपादक बने थे ये। चलिए सवाल नंबर 26 दोस्तों, किलीमंजारो पर्वत शिखर किस पर्वत, किस शिखर, किस देश में स्थित है? सॉरी, बिल्कुल यहाँ पे अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों कि आंसर कर लीजिएगा तंजानिया में, आंसर ए कर लीजिएगा। किलीमंजारो पर्वत शिखर जो है दोस्तों आपको ये अफ्रीका देश के तंजानिया में स्थित है, ये आपको पता होना चाहिए। जी हाँ, चलिए सवाल नंबर चलते हैं 27 पे। दोस्तों यहाँ पे आंसर करेंगे, कौन सी यूरोपीय नदी ब्लैक फॉरेस्ट से निकलकर काला सागर में गिरती है?
कौन सी यूरोपीय नदी ब्लैक फॉरेस्ट से निकलकर काला सागर में गिरती है? तो ये है दोस्तों डेन्यूब नदी। आंसर सी कर लेंगे यहाँ पे। डेन्यूब नदी यूरोप के महाद्वीप के सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदियों में से एक है। याद रखिएगा, इस नदी के तट पर बुडापेस्ट, बुखारेस्ट और बेलग्रेड बंदरगाह स्थित है। ये बहुत फेमस है, ये तीनों के तीनों बंदरगाह। सवाल नंबर 28 पे चलते हैं। दोस्तों, स्थानीय पवन का कौन सा एक उदाहरण है? आंसर कीजिएगा क्वेश्चन नंबर 28 का। और ऐसे ही लगातार अच्छे क्वेश्चंस के कलेक्शन के लिए आप हमारे साथ जुड़िए सुबह के 10 बजे। जी हाँ दोस्तों, आंसर करेंगे यहाँ पे D Chinook is the right answer, note कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं उनतीस। दोस्तों, पेट्रोकेमिकल्स का स्रोत कौन सा है? पेट्रोकेमिकल्स का स्रोत कौन सा है? आंसर करेंगे। जी हाँ, आंसर हो जाएगा प्राकृतिक gas. C is the right answer. जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि द्रव्य पेट्रोलियम को कच्चा तेल, गैस पेट्रोलियम को प्राकृतिक गैस, तब पेट्रोलियम के अर्ध ठोस से ठोस अवस्था में जाने वाले सल्फेट यानी कि डामर कहते हैं उसको, तारकोल, अलकतरा, बिटुमिन आदि के नाम से भी जाना जाता है। सवाल नंबर तीस पे चलते हैं। दोस्तों, भारत का सबसे अधिक संचित क्षेत्र किस प्रदेश में है? बिल्कुल उत्तर प्रदेश में है। सी is the right answer. मतलब सिंचाई करने वाला जो क्षेत्र है नलकूपों से सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में होता है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ है? लखनऊ है, बिल्कुल सही। चलिए सवाल नंबर चलते हैं इकतीस पे। गंगा के मैदान पुरानी जो कछारी मिट्टी कहलाती है वो कौन सी मिट्टी होती है? देखिए, ये सारे क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा समय नहीं दूंगा इसका डिस्क्रिप्शन में। आंसर करेंगे दोस्तों, खादर मिट्टी होती है। C is the right answer. सवाल नंबर बत्तीस पे चलते हैं। कोयम्बटूर मदुर मदुरई, ठीक है, कोयम्बटूर मदुरई औद्योगिक क्षेत्र से निम्नलिखित में से किस उद्योग के लिए जाना जाता है? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे इट्स ए कोक उत्पादक उद्योग के लिए, ठीक है, C is the right answer. चलिए सवाल नंबर, कोक यानी कि कोकोनट के बारे में बात होती है यहाँ पे, नारियल के क्षेत्र के लिए। दोस्तों निम्नलिखित में से बेमेल युग्म जो है पहचानिए, बेमेल युग्म को पहचानना है। तो बिल्कुल यहाँ पे बी आंसर कर लीजिएगा दोस्तों कि बेमेल युग्म है, ठीक है, यानी कि बिना मिला हुआ। मूंगफली बिहार को संबंधित किया गया है यहाँ पे, ठीक है, इसलिए ये है। बल्कि चाय असम के साथ सही है, नारियल केरल के साथ सही है और गन्ना उत्तर प्रदेश के साथ सही है, पर मूंगफली का बिहार के साथ संबंध अच्छा नहीं है। B is the right answer. यहाँ पे मूंगफली बिहार में ज़्यादा नहीं होती है। दोस्तों चौंतीस नंबर, भारत के प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हैं, किस तरह के निर्मित हैं?
जी हाँ दोस्तों, याद रखेंगे इट्स अ पेलियोजिक महाकल्प में ये निर्मित हुए हैं। आंसर क्या कर लेंगे? बी कर लीजिएगा। बहुत अच्छा सवाल है, आ सकता है एग्जाम में। सवाल नंबर 35 दोस्तों, भाखड़ा नांगल बांध का उद्घाटन किसने किया था? जो कि भारत का सबसे बड़ा बांध था, और ये किए थे दोस्तों जवाहरलाल नेहरू ने। A is the right answer. आपको बता दें कि इस बांध को जवाहरलाल नेहरू ने संबोधित किया था कि ये हमारे लिए एक वरदान है, एक मंदिर है, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर 36 दोस्तों, निम्नलिखित स्रोतों में से किससे किससे भारत सबसे अधिक विद्युत प्राप्त करता है? सबसे ज़्यादा। तो देखिए, अगर जितने भी यहाँ पे स्रोत दिए गए हैं, भारत में अगर सबसे अधिक विद्युत के उत्पादन की बात करें तो तापीय स्रोत से होता है, जो कि भारत में विद्युत के समग्र उत्पादन के थर्मल पावर का योगदान लगभग अड़सठ प्रतिशत है, और जल विद्युत के से तो सत्रह प्रतिशत है मात्र यहाँ पे, ठीक है। तो दोनों ही याद रखेंगे। और यहाँ पे आंसर क्या कर लीजिएगा, तापीय, B is the right answer, सबसे ज़्यादा अड़सठ परसेंट है, सिक्सटी एट परसेंट। नेपा नगर किस उद्योग के लिए फेमस है दोस्तों? नेपा नगर फेमस है जी हाँ अखबारी कागजों के लिए। ये मध्य प्रदेश का क्षेत्र है, जी हाँ याद रखिएगा, मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले में स्थित है नेपा नगर, जो कि अखबारी कागजों के लिए ये मिल्स है वहाँ पे फेमस है उसके लिए। सवाल नंबर 38, भारत में सबसे प्राचीन बृहत स्तरीय उद्योग कौन सा है? बिल्कुल कपास। ये दोस्तों आंसर कर लीजिएगा, अड़तीस का हो जाएगा सी, कपास। कपास की खेती सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र, गुजरात के क्षेत्रों में होती है, ये ध्यान रखेंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, विश्व का बृहत्तम डेल्टा निर्मित होता है। चलिए ये तो क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में। और विश्व का बृहत्तम डेल्टा गंगा और ब्रह्मपुत्र बनाती है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि गंगा और ब्रह्मपुत्र आंसर कर लीजिएगा ई यहाँ पे। और यह भारत और बांग्लादेश में स्थित एक विश्व का सबसे बड़ा सुंदरवन डेल्टा का निर्माण भी करते हैं। सुंदरवन नाम यहाँ का विख्यात सुंदर वृक्षों के लिए भी किया गया है। जी हाँ, आंसर करेंगे दोस्तों चालीस का। ये क्वेश्चन आखिरी आज का, और यहाँ पे आंसर करके जाएंगे। हरित सूचकांक ग्रीन इंडेक्स जिसे हम लोग कहते हैं, किसके द्वारा विकसित किया गया था? बिल्कुल संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा। बी यहाँ पे उत्तर कर लेंगे, इज द राइट आंसर. तो दोस्तों आज के इस पूरे सिनारियो में आपने कितने उत्तर सही किए ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, क्योंकि आज का लेवल बहुत ही ज़्यादा मॉडरेट टू हाई लेवल था। तो आपके कितने उत्तर सही हुए ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। इन सब का pdf आज शाम को आपको आठ बजे के बाद की क्लास में मिल जाएगा। और आज सब कुछ ठीक है, यहाँ इंटरनेट वगैरह भी ठीक चल रहा है, तो समय पे सारी चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में दो बजे। और सुबह का करंट अफेयर ज़रूर देख लीजिए आप लोग जाकर। धन्यवाद दोस्तों।